Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, जब भी हमें India के किसी एक राज्य से दूसरे राज्य में या एक शहर से दूसरे शहर में शिफ्ट होना होता है तो इस तरह के सिचुएशन में गाड़ियों के साथ दिक्कत बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि हमें नई जगह पे अपनी गाड़ी को री रजिस्टर कराना होता है, पुरानी जगह से एनओसी लेना होता है। बहुत ही लेंदी ये प्रोसेस होता है और पैसा भी बहुत ज़्यादा लग जाता है। अब इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए recently ministry of road transport and highways ने बी एच यानी कि Bharat सीरीज के नंबर प्लेट्स को लॉन्च किया है। और अगर आपकी गाड़ी में ये BH series का number plate लगा हुआ होगा तो आप India के किसी भी राज्य में जा सकते हो, वहां पे रह सकते हो, आपको री रजिस्टर नहीं कराना होगा, साथ ही आपका कोई भी चालान, कोई भी फाइन नहीं लगने वाला है। तो आखिर ये BH series का number plate क्या है, इसका प्रोसीजर क्या है, ये किन गाड़ियों को मिलेगा, ये किन लोगों को मिलेगा, ये सब मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं। वैसे नॉर्मल तरीके से एक गाड़ी को दूसरे राज्य में कैसे री रजिस्टर किया जाता है, इसके ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बना दिया है, लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो आगे इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। अब फ्रेंड्स देखिए, 15 सितंबर 2021 से आप इन BH series के नंबर प्लेट्स के लिए अपनी गाड़ियों के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। वेबसाइट का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब फ्रेंड्स, ये जो BH series के number plate है वो नई गाड़ियों के साथ साथ जो पुरानी गाड़ियां हैं उन्हें भी मिल जाएगा, लेकिन ये जो BH series का number plate है वो अभी सभी लोगों को नहीं मिलने वाला है। किन लोगों को मिलेगा मैं आपको बता देता हूं। देखिए, सबसे पहले तो अगर आप किसी defence सेक्टर से जुड़े हुए हो India के तो आपको मिल जाएगा। दूसरा, अगर आप central government यानी कि जो हमारा केंद्र की सरकार है और जो राज्य की सरकार है, तो इनके किसी भी फर्म में आप काम करते हो, इनके किसी भी कंपनी में आप काम कर सकते हो, इन सरकार के साथ आप जुड़े हुए हो तो भी आपको ये जो BH series का number plate है वो मिल जाएगा। और थर्ड बात करें तो देखिए, private sector को भी अभी ये जो BH series का number plate है वो मिलने वाला है। लेकिन दिक्कत की बात यह है कि आप जिस भी प्राइवेट कंपनी में काम करते हो उस कंपनी का, आपकी कंपनी का India के कम से कम 4 या 4 से ज़्यादा स्टेट्स में उनका ब्रांच होना चाहिए, तभी प्राइवेट लोगों को ये number plate मिलने वाला है। अगर अभी 4 से आप जिस कंपनी में काम करते हो और उसका जो ब्रांच है वो 4 से कम है तो फिलहाल के लिए आपको ये BH series का number plate नहीं मिलेगा, लेकिन बहुत जल्द आपको वो भी सुविधा देखने को मिल जाएगी। अब अगर टैक्सेस की बात करें तो मैं आपको बता दूं कि देखिए यहाँ पे टैक्स का स्लैब कुछ इस तरह से है। मैं आपको समझा दूं कि देखिए आपको 14 साल के लिए आपको टैक्स देना होगा, लेकिन ये जो 14 साल का टैक्स है वो आपको एक बार में नहीं देना है, बल्कि दो-दो साल के प्रीमियम के तरह के देना है। मैं आपको यहाँ पे ये भी क्लियर कर दूं कि अगर आपका जो नॉन ट्रांसपोर्ट व्हीकल, आपका जो private vehicle है, उसका कीमत अगर 10 लाख रुपए से कम है या 10 लाख तक है तो आपको 8% टैक्स देना होगा। अगर 10 लाख से 20 लाख के बीच में है तो 10%, और अगर 20 लाख से ज़्यादा है तो फिर आपको 12% टैक्स देना होगा। अगर इलेक्ट्रिक गाड़ी है तो सारे स्लैब में 2% कम लगेगा, और अगर डीजल गाड़ी है तो तीनों स्लैब में जो दो परसेंट है वो ज़्यादा लगने वाला है। साथ ही मैं यहाँ पे ये भी क्लियर करना चाहूँगा कि चौदह साल के बाद ये जो टैक्स है वो जस्ट हाफ फिफ्टी परसेंट हो जाएगा और आपको ईयरली यानी कि एनुअल बेसिस पे ये टैक्सेस को भरना होगा। तो ये है BH series के Number Plate का टैक्सेस का जो फॉर्मेट है। मैं आपको यहाँ पे ये भी क्लियर कर दूं कि अगर आपकी गाड़ी का पहले से टैक्स भरा हुआ है, आपको Number Plate मिला हुआ है, तो फिर इन टैक्सेस का क्या होने वाला है वो अभी सरकार ने क्लियर नहीं किया। जैसे ही क्लियर होगा तो मैं वीडियो के जरिए अपडेट कर दूंगा। फ्रेंड्स, ये तो हो गई BH series के टैक्स फॉर्मेट की बात। अब अगर Number Plate के फॉर्मेट की बात करें तो देखिए शुरू के दो डिजिट में ईयर होगा, यानी कि अगर आप दो हज़ार इक्कीस में अपने BH series के Number Plate को बुक करते हो तो शुरू में इक्कीस लिखा हुआ होगा, अगर बाईस में करोगे तो बाईस लिखा हुआ होगा, इस तरह से चेंज होगा, ठीक है। उसके बाद जो दो डिजिट होगा वहां पे बी एच लिखा हुआ होगा, यानी कि Bharat. उसके बाद जो चार डिजिट है वहां पे आपकी गाड़ी के लिए अलग से नंबर होगा, जैसे कि अभी भी होता है zero one two three one two three four, जो भी नंबर होगा वो चार डिजिट होगा। और आखिरी का जो दो डिजिट है वहां पे एक सीरीज होगा, जैसे कि अभी भी होता है A A A B A C C D, इस तरह का जो सीरीज होता है वो लिखा हुआ होगा। तो कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगा BH series का Number Plate. अब फ्रेंड्स, चूंकि ये जस्ट नया नया आया है तो इससे जुड़ा हुआ बहुत सारा डाउट्स तो आपको होगा ही, तो मैं आपको बता दूं कि आप मुझे कमेंट करो और BH series number plate का एफ ए क्यू मैं कर दूंगा, जहां पे आपके जितने भी डाउट्स है वो क्लियर कर दूंगा। साथ ही मैं आपको बता दूं कि अभी रिसेंटली क्या हुआ है कि ministry of road transport highways ने एग्जैक्टली स्टेप बाय स्टेप कैसे अप्लाई करना है वो क्लियर नहीं किया है। जैसे ही वो क्लियर हो जाएगा तो उसके ऊपर मैं भी मैं डिटेल वीडियो बना दूंगा। तो फ्रेंड्स, मेरे अकॉर्डिंग तो BH series का Number Plate है ये बहुत ही बेहतर होने वाला है उन लोगों के लिए जो कि फ्रिक्वेंटली अपने राज्यों को, अपने स्टेट्स वगैरह को, शहर को चेंज करते हैं। उम्मीद है आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.